तीर्थंकर महावीर यूनिवर्सिटी में इंटरकॉलेजिएट चैम्पियनशिप का क्रिकेट मैच के साथ आगाज हुआ। यह चैम्पियनशिप 22 फरवरी तक चलेगी। चैम्पियनशिप के लिए 18 कॉलेजों की टीमें आपस में भिड़ेंगी। चैम्पियनशिप में बास्केटबाल, क्रिकेट, बाक्स क्रिकेट, बाॅलीबाल, बैडमिंटन, कबड्डी, फुटबाल, टेबिल टेनिस, कैरम आदि की डेढ़ दर्जन प्रतियोगिताएं होंगी। इन प्रतियोगिताओं में यूनिवर्सिटी से करीब 1000 खिलाड़ी अपना पसीना बहाएंगे। चैंपियनशिप शुभारंभ के मौके पर कॉलेज ऑफ फिजिकल एजुकेशन के प्रभारी Shri M Mishra, sports coordinator Shri Tauheed Akhtar के अलावा श्री चंचल सूर्यवंशी, श्री यशचंद्र गंगवार आदि मौजूद रहे। क्रिकेट का 15-15 ओवर का पहला मैच फिजिकल एजुकेशन और कुंथुनाथ कॉलेजों के बीच खेला गया। कुंथुनाथ कॉलेज के कप्तान प्रवीण कुमार तिवारी और फिजिकल एजुकेशन के कप्तान अभिषेक शर्मा के बीच टॉस हुआ, जिसमें कुंथुनाथ कॉलेज के टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय लिया। कुंथुनाथ कॉलेज की ओर से कप्तान प्रवीण कुमार तिवारी और आदित्य कुमार सलामी बल्लेबाजी करने उतरे। इसमें प्रवीण कुमार तिवारी ने अपनी टीम के लिए 21 गेंदों की मदद से 13 रन ही बना पाए। कुंथुनाथ की पूरी टीम 12 ओवर में मात्र 53 रन बनाकर ही सिमट गई। जवाबी पारी के लिए कॉलेज ऑफ फिजिकल एजुकेशन की ओर से सचिन अली और निशांत सिंह ओपनिंग के लिए उतरे। दोनों ही बल्लेबाज कुल 8 रन बनाकर पवेलियन लौट गए। चौथे नंबर पर बल्लेबाजी करने उतरे रविंद्र कुमार ने 2 चौकों की मदद से 14 गेंदों में 17 सर्वाधिक रन बनाकर अपनी टीम को जीत दिलाई। रविंद्र कुमार ने अपनी टीम के लिए 4 विकेट भी लिए और मैन ऑफ the match चुने गए। राजकुमार और दिविन ने एम्पायरिंग की, जबकि स्कोरर की भूमिका में श्री विपिन श्रीवास्तव और श्री तोहिद अख्तर रहे हैं।